नमस्कार, Sunita's kitchen without onion and garlic में आपका बहुत बहुत स्वागत है। जैसा कि आप लोग आजकल सफ़र कर रहे हैं कि टमाटर बहुत महँगा है तो उसी को ध्यान में रखते हुए हमने ये, आज हम ये सब्ज़ी लेकर आए हैं। बना रहे हैं हम gattekisabji। तो ये हमने एक कप बेसन लिया है, उसमें हमने हल्दी पाउडर डाला, नमक डाला, जीरा डाला और कसूरी मेथी को हम क्रश कर कर डालेंगे। इससे स्वाद और भी अच्छा आएगा। थोड़ा सा ऑयल, दो पिंच हम मीठा सोडा डालेंगे और कश्मीरी लाल मिर्च डालकर सभी चीज़ों को हम अच्छे से मिला लेंगे। एक चम्मच हमने दही डाला, दही से स्वाद बढ़ जाता है और थोड़ा-थोड़ा पानी डालकर आप इसका डो, सॉफ्ट डो तैयार कर लें। और ये देखिए बहुत चिकना सा डो हमने तैयार कर लिया है। और फिर इसकी हम लोई, छोटी-छोटी लोइयाँ हम तोड़ लेंगे एक बराबर। फिर इसके हम रोल बना लेंगे, एक बराबर जैसे रोल हम तैयार कर लेंगे। और ये देखिए तैयार हो गए। आठ और इधर हमने पैन में पानी भी चढ़ा दिया था। जब ये बॉयल होने लगे तभी ये रोल को हमें इसमें गट्टों को डालना है। बस थोड़ा सा ऑयल डाल देंगे ताकि ये आपस में चिपके नहीं। इधर हम ये एक मसाला भी तैयार कर लेते हैं, धनिया और सौंफ और जीरा, इनको हम ड्राई रोस्ट कर लेते हैं। और ये देखिए महक बहुत अच्छी आने लगी है। और इधर ये हमारा गट्टे भी बनकर तैयार हो रहे हैं। और इन मसालों को हम मिक्सी के जार में इसको आ, पीस लेंगे और खड़ा रखेंगे। और दही लेंगे, दही में हम हल्दी पाउडर, लाल मिर्च और ये कसूरी मेथी और धनिया पाउडर, कश्मीरी लाल मिर्च, इन सभी चीज़ों को हम अच्छे से मिला लेंगे। इनका पेस्ट हम तैयार कर लेंगे। इधर गट्टे भी हमारे बनकर बॉयल होके ये तैयार हो गए, बहुत ही अच्छे ये पककर तैयार हो गए हैं। इधर हम कढ़ाई चढ़ा देते हैं। कढ़ाई में हम ऑयल डालेंगे, जीरा, हींग और इधर हम कुछ एक चम्मच बेसन डालकर हम इसको भून लेंगे। गोल्डन ब्राउन होने तक हम इसे भूनेंगे। और फिर इधर गट्टों को भी हम छोटे-छोटे टुकड़ों में काट लेंगे, इस तरह से आप देख सकते हैं। और इधर जो हमने मसाला बनाकर तैयार किया था वो भी हम इसी में ऐड कर देंगे और फिर इनको भूनेंगे। नमक अपने स्वाद के अनुसार आप डालिए और जब तक ये तेल ना छोड़ दे जब तक आप इन मसालों को भूनिए। देखिए ये आ, मसाला जो है तेल छोड़ने लगा है। और इधर जो हमारा गट्टे के बॉयल किया था उसका जो पानी था वही पानी हम इसमें ऐड करेंगे, उस पानी को हम फेंकेंगे नहीं। जब ये Gravy हमारी बॉयल होने लगे तब हम गट्टों को डाल देंगे, ऊपर से गरम मसाला डाल देंगे अच्छा सा, और फिर इसको हम बॉयल कर लेंगे। ये देखिए खूब अच्छा सा ये हमारी Gravy वाली गट्टे वाली सब्जी हमारी बनकर तैयार हो गई। अब हम इसे सर्व कर लेते हैं। देखिए महक तो बहुत अच्छी आ रही है मेरे किचन में। और देखिए कढ़ाई में हमने इसको सर्व कर लिया है। आप इसे रोटी, पराठा, नान किसी के साथ भी आप इसे, और इसमें हम ऊपर से एक बढ़िया सा तड़का भी दे देते हैं। देसी घी डाला, हींग, जीरा और कश्मीरी लाल मिर्च, इन सभी चीज़ों को डालकर हम ऊपर से इसके खूब अच्छा सा हम तड़का दे देंगे। देखिए, ये देखने में भी अच्छा लगने लगा और ये स्वाद भी इसमें बहुत बढ़िया सा आ गया। देखिए, देखने से ही खाने का मन करने लगा है कि इसको जल्दी से खा लें। और इसे आप रोटी इसे रोटी, पराठा, नान, चावल किसी के साथ भी आप इसे खा सकते हैं। और ये देखिए, बिना टमाटर की हमने ये सब्ज़ी बना रखी है। ये आप लोगों के लिए ये वीडियो बहुत ही हेल्पफुल रहेगा। अगर वीडियो आपको पसंद आया हो तो इसे लाइक करिए, कमेंट करिए, शेयर करिए। और अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो वो भी कर लीजिए। Thank you.